Kya Kahe Bro, यहाँ तो सभी है प्रो। देखो फर्जी वेब सीरीज के बाद मैंने पहली बार ऐसी कोई वेब सीरीज देखी है जिसने मेरे गूजबम्स ला दिए हैं ब्रो। अगर आप भी इस वेब सीरीज को देखोगे ना तो आप भी बस यही बोलोगे।
बवाल चीज है बे, साला सिस्टम हिल जाता है।
और सच्ची बताऊं गाइज, ये मेरे लाइफ की सबसे बेस्ट वेब सीरीज है। अगर आपने देखी होगी तो आपको तो पता ही होगा, अगर नहीं देखी तो आप बहुत बड़े मास्टरपीस को मिस कर रहे हो।
क्या बात कर रहे रे बाबा?
इसका डायरेक्शन, इसका स्क्रीन प्ले और इसमें जो सस्पेंस बनाया गया है और सबसे बड़ी बात इसकी स्टोरी।
Wow, very dangerous!
इस वेब सीरीज के बाद तुम्हें भी लगेगा कि हाँ मैंने कुछ देखा है, क्योंकि ये सीजन वन से लेकर सीजन टू तक आपको ऐसे जोड़ के रखेगी जैसे बॉलीवुड को रीमेक। लेकिन आपने अगर इस वेब सीरीज का सीजन वन नहीं देखा फिर सीजन टू देखने का कोई मतलब ही नहीं बनता, क्योंकि आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला। पहले आप सीजन वन देखो और अगर आपने सीजन वन देख लिया तो आपको सीजन टू देखने से रोकना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है।
क्या बात कर रहे रे बाबा?
देखो इस वीडियो में हम तीन चीजों पे बात करने वाले हैं। पहला, सीजन थ्री आएगा या नहीं आएगा। दूसरा, असली asur कौन है। तीसरा, kya subh jinda hai। तो पहला क्वेश्चन है सीजन थ्री आएगा या नहीं आएगा। देखो इसका साफ साफ सीधा सीधा आंसर है कि हाँ आएगा, क्योंकि जिस तरह से asur के मेकर्स ने सीजन वन की एंडिंग करी थी उससे भी ज्यादा खतरनाक तरीके से इन्होंने सीजन टू की एंडिंग करी है। तो भाई साफ दिखता है कि सीजन थ्री आएगा, पर देर से आएगा, क्योंकि ऐसी स्टोरी लिखने में टाइम लगता है यार। और सीजन थ्री में हमें नए नए एक्टर देखने को मिलेंगे जो काफी इंटरेस्टिंग होगा। दूसरा क्वेश्चन, असली asur कौन है। तो मेरे थ्योरी के अनुसार असली asur धनंजय राजपूत है, क्योंकि सीजन वन में ये लोगों की गलतियों को माफ़ कर देता था, लेकिन सीजन टू में ये लोगों की गलतियों को माफ़ नहीं करता, उन्हें सजा देता है, जिससे हमें साफ पता चलता है कि यही असली asur है। तीसरा क्वेश्चन, kya subh अभी जिंदा है। तो देखो मेरे थ्योरी के अनुसार शुभ अभी जिंदा है, क्योंकि शुभ अपने आप को कली मानता है और कली को मारने के लिए कल्कि ने अवतार लिया ही नहीं, तो कली कैसे मर सकता है। सीजन वन और सीजन टू में शुभ का इतना बड़ा रोल है तो उसे कैसे मार सकते हैं। देखो मुझे लगता है कि शुभ अभी जिंदा है और शुभ अभी कुछ और प्लान कर रहा है जो कि सीजन थ्री में दिखाया जाएगा। और इसके साथ साथ नुसरत और निखिल भी asur बन चुके हैं, क्योंकि वो अच्छे लोग होने के बावजूद दूसरों को मार रहे हैं। ऑल ओवर सीजन थ्री जब आएगा वो सीजन टू से भी बहुत खतरनाक होगा। तो अगर आप भी एक्साइटेड हो सीजन थ्री देखने के लिए तो मुझे कमेंट करके बताना, क्योंकि मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नीचे एक लाल कलर का बटन है उसे दबाना भूलना मत। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाबा टाटा, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।